प्रणाने वाले हैं फिश और ले चेक कर लें एक बार क्योंकि काटा तो ना हो कि साइड में हाथ लगा के और उसके बाद इसके जो है मैदा ले लिया है और जितना मैदा लिया है उतन ही कॉंटिटी में मैं इसके अंदर कॉंफ्लोर डालूँगा यह इसके अंदर corn flour आ गया, यह आएगा इसके अंदर अंडा, थोड़ा सा यह baking soda, यह optional है, यह मैं इसमें डाल रहा हूँ garlic powder, और यह थोड़ा सा onion powder, इससे क्यों होता है, फ्लेवर अच्छा हो जाता है, salt, इसके अंदर white pepper, इसका main ingredient है, ओ है यह beer, बेसिकली इसको beer batter fish भी बोला जाता है, और अब हम इसका जो है, बैटर बनाएंगे, मैंने एक can use किया है, जैसे ऐसे इसमें mix होता जाएगा, वैसे वैसे मैं इसको फैंटता जाओंगा, अब हम इसमें जालेंगे थोड़ा सा पानी, यह देखिए, हमारा बैटर जो है, रेडी हो चुका है, और अब हम इसकी जो है, फिश और ले बनाएंगे, तो यह देखिए, अब मैं इसको फ्राइ कर रहा हूँ, जैसे-जैसे फिश फकती जाएगी, वैसे-वैसे यह ऊपर आती जाएगी, अब हमेंने हाफ दन करके निकाल दिये, क्योंकि मुझे और भी फिश फ्राइ करनी है, तो इसके बाद मैं इसको दुबारा फ्राइ करूँगा, अब हम इसको दुबारा फ्राइ करेंगे देखिए हमारा फिश और ले रेडी है सर्व करने के लिए फिश और ले टाटर सॉस टाटर सॉस मैंने पहले से भी बना के रखी थी और दिखाऊंगा आपको इसकी वीडियो भी टाटर सॉस कैसे बनाते हैं यह अथेंटिक टाटर सॉस है एक बार टेस्ट भी कर लेते हैं खुद खा के कि कैसे बनी है वाव अगर आपको यह रेसीपी मेरी पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए सब्स्राइब कीजिए और शेर कीजिए और कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे डायेट डियम कर सकते हैं मेरी डाइब मेरी थिए छेफ डाइरोदेर सिरो शेफ अने रोडेर सिरोड़ सो शेफ अनेरोड शेटी शाइनि गाउफ थेंक यू